हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सबकी फेवरेट राजमा, वो भी देसी स्टाइल में। आइए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कप राजमा को दो घंटे तक भिगो कर रखा था और अब ये हल्की नरम हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक प्याज, एक हरी मिर्च, पाँच से छः कलियाँ लहसुन और मसालों में ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक और एक चम्मच घी। अब इसे गैस पर चढ़ाकर हाई टू लो फ्लेम पर पाँच से छः विसल आने तक पकाएँगे। पकने के बाद राजमा को हल्का हल्का मैश करेंगे। अब छौंके के लिए कढ़ाई में तेल गरम होने के बाद ऐड करेंगे दो सूखी लाल मिर्च, एक हरी मिर्च, आधा चम्मच मेथी के दाने, एक चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग। सबको मिक्स करने के बाद ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर और स्वाद अनुसार नमक। अब इसे दो से तीन मिनट तक चलाते हुए पकाएँगे और फिर मसालों में ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और कसूरी मेथी। सबको मिक्स करेंगे और ऐड करेंगे बॉईल किए हुए कुछ राजमा और उसे ढक कर दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। अब बाकी की बची दाल को भी ऐड करेंगे और उसे ढक कर चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। हरे धनिए से गार्निश करेंगे और गरम गरम सर्व करेंगे। हमारी देसी स्टाइल rajmachawal बनकर तैयार है। एक बार खाओगे, उंगलियां चाटते रह जाओगे। Please like, share and subscribe my channel.